हेलो दोस्तों, हेल्थ टिप्स चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको हल्दी खाने के फायदे बताएंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें और 5000 सब्सक्राइब के टारगेट को पूरा करें। हल्दी का सेवन करना हर तरह से सेहत के लिए फायदेमंद होता है। हालांकि आजकल लोग मार्केट में मिलने वाले हल्दी पाउडर का इस्तेमाल अधिक करते हैं, लेकिन इससे कहीं हेल्दी होती है। कच्ची हल्दी दिखने में बिल्कुल अदरक की तरह होती है, लेकिन जब आप इसे काटते हैं तो अंदर से इसका रंग पीला होता है। आज भी गांवों, छोटे शहरों में कच्ची हल्दी को पीसकर सब्जी, दाल आदि में डाला जाता है। कच्ची हल्दी एक बेहद ही हेल्दी हर्ब है। चोट, घावों, सूजन, इन्फेक्शन, सर्दी जुकाम आदि को दूर करने में कच्ची हल्दी बेहद फायदेमंद साबित होती है। कच्ची हल्दी को दूध में उबालकर पीने से सर्दी जुकाम, खांसी, इन्फेक्शन आदि दूर होने के साथ ही रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करने का बेहद ही आसान घरेलू उपाय है। सूखी हल्दी की तुलना में कच्ची हल्दी कई गुणों और फायदों से भरपूर होती है। खासकर सर्दियों के मौसम में होने वाली शारीरिक समस्याओं से बचने के लिए कच्ची हल्दी का सेवन जरूर करना चाहिए। आइए जानते हैं कच्ची हल्दी के अन्य लाभ। नंबर एक, चोट का घाव भरने में। अगर आपको छोटी मोटी चोट लग गई है तो उस जगह पर तुरंत हल्दी लगा ले। इससे चोट पर बहने वाला खून रुक जाता है और घाव भी जल्दी ठीक हो जाता है। हल्दी में घाव को जल्दी भरने के गुण होते हैं। यह चोट की जलन और दर्द को भी कम करने में मददगार है। नंबर दो, हाथ पैरों का दर्द मिटाएं। हल्दी में एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुण हाथ पैरों का दर्द मिटा देते हैं। कभी-कभी हाथ पैरों में दर्द होने लगता है, ऐसा अक्सर ठंड के मौसम में ज़्यादा होता है, तो ऐसे में आपको हल्दी का सेवन करना चाहिए। आप गर्म दूध में हल्दी मिलाकर भी पी सकते हैं। नंबर तीन, रक्त शोधन। हल्दी रक्त शोधन करने वाली होती है। रोजाना हल्दी खाने से रक्त में पाए जाने वाले विषैले तत्व शरीर से बाहर निकलते हैं, जिससे रक्त का बहाव भी अच्छे से होता है। रक्त पतला होने पर धमनियों में रक्त का प्रवाह बेआच जाता है। इससे हृदय संबंधी समस्याएं भी नहीं होती। नंबर चार, मजबूत हड्डियां। हल्दी वाला दूध पीने से हड्डियां मजबूत होती है। दूध में कैल्शियम होता है, जिससे शरीर मजबूत बनता है, और हल्दी में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाले गुण होते हैं, जो हड्डी से संबंधित समस्याओं को दूर करने में मदद करते हैं। इससे ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या भी कम होती है। नंबर पाँच, कैंसर से बचाएं। कच्ची हल्दी में करक्यूमिन तत्व पाए जाते हैं, जो कैंसर कोशिकाओं की वृद्धि को बढ़ने से रोकते हैं। कच्ची हल्दी में एंटी कैंसर गुण पाए जाते हैं। कच्ची हल्दी पुरुषों में प्रोस्टेट कैंसर और महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर को कम करने में सहायक होती है। इस बात पर ध्यान देना जरूरी है कि कच्ची हल्दी से कैंसर होने की संभावना कम हो जाती है, लेकिन इसे कैंसर का इलाज नहीं कह सकते। नंबर छह, पाचन सुधारे। पाचन संबंधित समस्या होने पर कच्ची हल्दी खाना चाहिए। हल्दी में पाया जाने वाला करक्यूमिन पेट और पाचन की परेशानियों को ठीक करता है।
करक्यूमिन में एंटी इन्फ्लेमेटरी एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं, जिससे पाचन में सुधार होता है। डायरिया, अपच, गैस होने पर कच्ची हल्दी को पानी में उबालें और इसे पिएं। नंबर सात, वजन कम करने में फायदेमंद। जिन लोगों का वजन बढ़ रहा है वे कच्ची हल्दी का सेवन कर सकते हैं। हल्दी में मौजूद करक्यूमिन मेटाबॉलिक सिंड्रोम जैसे हार्ट डिजीज, स्ट्रोक, मोटापा, Diabetes आदि की समस्याओं को कम कर सकता है। करक्यूमिन शरीर का वजन और बॉडी मास इंडेक्स को कम करने में मददगार हो सकता है। मोटापा कम करने के लिए आप किसी डाइटिशियन से सलाह लेकर कच्ची हल्दी का सही मात्रा में सेवन करना शुरू कर दें। नंबर आठ, Diabetes को दूर करने में फायदेमंद। कच्ची हल्दी का सेवन Diabetes में करना भी लाभदायक हो सकता है। ये इंसुलिन लेवल को कंट्रोल कर सकती है। करक्यूमिन ब्लड में ग्लूकोज लेवल को कम करने वाला होता है, इंसुलिन लेवल को भी सुधार सकता है। यदि आपको Diabetes है तो कच्ची हल्दी का सेवन कब, कैसे और कितनी मात्रा में करें, इस बारे में एक्सपर्ट की सलाह ज़रूर ले लें। अगर वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों और परिवारजनों को शेयर ज़रूर करें।